नमस्कार दोस्तों, Gyan Ki Baatein यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूं और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं महाभारत से जुड़ी एक रहस्य। जैसा कि आप जानते हैं, महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था, लेकिन आज तक कुरुक्षेत्र के युद्ध के एक भी योद्धा का शव नहीं मिला है। इस रहस्य के बारे में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। महाभारत के युद्ध में बहुत से सूरवीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी। यह एक ऐसा युद्ध था जिसने कुरुक्षेत्र की धरती को रक्त रंजित कर दिया था। इतना खून बहा था कि आज भी वहां की मिट्टी का रंग लाल है। ये कुछ ऐसे तथ्य हैं जिसे हर कोई परिचित है, लेकिन ऐसा सवाल है जो बहुत सोचने को मजबूर करता है। अगर वाकई ये सब सच है तो उन सबों का क्या हुआ जिन लोगों ने कुरुक्षेत्र के युद्ध में अपने प्राण गंवाए थे? उनके शवों का अंतिम अंतिम संस्कार कैसे हुआ? जैसा कि आप जानते हैं राम सेतु के बारे में, श्री राम ने राम सेतु का निर्माण करवाया था। इस तथ्य के साक्ष्य के रूप में वैज्ञानिकों ने वह पुल खोज लिया है, लेकिन महाभारत का वो भयंकर युद्ध वाकई घटित हुआ था, इसके कोई प्रमाण आज तक हासिल क्यों नहीं हो पाए? इन सवालों का जवाब ढूंढते हुए कुछ ऐसी बातें हाथ लगी जिन पर विचार किया जा सकता है। कुरुक्षेत्र के युद्ध में मारे गए सैनिकों और योद्धाओं के शव या अस्थियां इसलिए हासिल नहीं हुई होंगी क्योंकि आज के दौर में भले ही मारे गए दुश्मनों के शव से दुर्व्यवहार किया जाता हो, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। महाभारत का युद्ध दिन ढलते ही रोक दिया जाता था, तो जो जिन लोगों का सब भूमि पर होते थे उनका अंतिम संस्कार किया जाता होगा या फिर उनके शवों को उनके परिवार को सौंप दिया जाता होगा। अंतिम संस्कार के बाद तो सिर्फ राख ही बचती है। अमल नंदन, जिन्होंने कुरुक्षेत्र के पौराणिक इतिहास विस्तृत अध्ययन किया है, का कहना है कि उत्तरायण के दिन जब भीष्म पितामह ने अपनी अंतिम सांस ली थी, उस दिन युद्ध समाप्त होने के बाद कुरुक्षेत्र की भूमि को जला दिया गया था। ऐसा इसलिए किया गया था ताकि हर मृत योद्धा को स्वर्ग में जगह मिले और उनके शवों का शुद्धिकरण हो जाए। तो दोस्तों, इसीलिए कुरुक्षेत्र युद्ध के एक भी योद्धा का शव आज तक नहीं मिल पाया है। अगर आप इसी तरह के आध्यात्म से जुड़ी बातें जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल Gyan Ki Baatein को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।